नमस्कार दोस्तों, shiv prakash classes में आप सभी साथियों का स्वागत है। दोस्तों, आज साइंस के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के विषय में डिस्कस करेंगे, जो परीक्षा में लगातार पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि सभी क्वेश्चन का लाभ उठाएं। तो आज के सेशन का शुरुआत करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, निम्न में से कौन मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है? यानी निम्न में से कौन मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है? आपका ऑप्शन ए है मधुमक्खी, बी है केचुआ, सी है फीता कृमि, डी है रेशम कीट। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी फीता कृमि। निम्न में से कौन मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है? तो फीता कृमि नहीं है। तो आज के सेशन का दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, निम्न में से किसके अधपके मांस खाने से फीता कृमि मनुष्य की आंत में पहुंचता है? यानी निम्न में से किसके अधपके मांस खाने से फीता कृमि मनुष्य की आंत में पहुंचता है? तो आपका ऑप्शन ए है बकरी, बी है भेड़, सी है गाय, डी है सुअर। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी सुअर। निम्न में से किसके अधपके मांस खाने से फीता कृमि मनुष्य की आंत में पहुंचता है? तो सुअर के खाने से। तो आज के सेशन का तीसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, गोल कृमि या सूत्र कृमि को किस संघ के अंतर्गत रखा गया है? यानी गोल कृमि या सूत्र कृमि को किस संघ के अंतर्गत रखा गया है? आपका ऑप्शन ए है एनेलिडा, बी है निमेथेलमिन्थीज, सी है प्लेटीहेलमिन्थीज, डी है आर्थ्रोपोडा। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी निमेथेलमिन्थीज। गोल कृमि या सूत्र कृमि को किस संघ के अंतर्गत रखा गया है? तो निमेथेलमिन्थीज के अंतर्गत रखा गया है। तो आज के सेशन का चौथा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, फाइलेरिया नामक रोग उत्पन्न होता है, यानी फाइलेरिया नामक रोग उत्पन्न होता है। आपका ऑप्शन ए है एस्कैरिस द्वारा, बी है बुचेरिया बेनक्राफ्टी द्वारा, सी है प्लाज्मोडियम द्वारा, डी है टीनिया सोलियम द्वारा। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बुचेरिया बेनक्राफ्टी द्वारा फाइलेरिया नामक रोग उत्पन्न होता है। तो फाइलेरिया नामक रोग उत्पन्न होता है बुचेरिया बेनक्राफ्टी द्वारा। तो आज के सेशन का पांचवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, एस्कैरिस पाया जाता है, यानी एस्कैरिस पाया जाता है। आपका ऑप्शन ए है मनुष्य की आंत में, बी है मनुष्य की देह गुहा में, सी है मनुष्य के रुधिर में, डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी मनुष्य की आंत में एस्कैरिस पाया जाता है। तो एस्कैरिस मनुष्य की आंत में पाया जाता है। तो आज के सेशन का छठवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, केचुआ में कौन सा रक्त वर्णक उपस्थित होता है? यानी केचुआ में कौन सा रक्त वर्णक उपस्थित होता है? आपका ऑप्शन ए है हीमोसाइनिन, बी है हिमाटिन, सी है हीमोग्लोबिन, डी है साइनिन। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी हीमोसाइनिन। केचुआ में कौन सा रक्त वर्णक उपस्थित होता है? तो हीमोसाइनिन उपस्थित होता है। तो आज के सेशन का सातवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, केचुए में कितनी आँखें होती हैं? यानी केचुए में कितनी आँखें होती हैं? आपका ऑप्शन ए है एक, बी है दो, सी है बहुत, डी है कोई नेत्र नहीं। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कोई नेत्र नहीं। केचुए में कितनी आँखें होती हैं? तो केचुए में कोई आँखें नहीं होती हैं, यानी कोई नेत्र नहीं होता है। तो आज के सेशन का आठवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। कीटों में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? कीटों में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? आपका ऑप्शन ए है एक, बी है दो, सी है तीन, डी है चार। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी तीन। कीटों में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? तो कीटों में तीन जोड़ी टांगें होती हैं। तो आज के सेशन का नौवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। केचुआ किसानों को किस प्रकार लाभ पहुंचाता है? यानी केचुआ किसानों को किस प्रकार लाभ पहुंचाता है? आपका ऑप्शन ए है हानिकारक कीटों को नष्ट करके, बी है हानिकारक जीवाणु को नष्ट करके, सी है ए व बी दोनों, डी है भूमि को पोली करके। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी भूमि को पोली करके। केचुआ किसानों को किस प्रकार लाभ पहुंचाता है? तो भूमि को पोली करके। दोस्तों जितने भी साथी नए जुड़े हैं shiv prakash classes को सब्सक्राइब कर लें। तो आज के सेशन का दसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। काकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता है क्योंकि उसका श्वसन अंग है, यानी काकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता है क्योंकि उसका श्वसन अंग है। आपका ऑप्शन ए है क्लोम, बी है वातक, सी है पुत्त फुसफुस, डी है फुसफुस। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी वातक। काकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता है, काकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता है क्योंकि उसका श्वसन अंग है वातक। तो आज के सेशन का ग्यारहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। निम्न में से किस जीव का रक्त सफ़ेद होता है? यानी निम्न में से किस जीव का रक्त सफ़ेद होता है? आपका ऑप्शन ए है तिलचट्टा, बी है छिपकली, सी है मच्छर, डी है घरेलू मक्खी। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी तिलचट्टा। निम्न में से किस जीव का रक्त सफ़ेद होता है? तो तिलचट्टा का होता है। तो आज के सेशन का बारहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। रेशम कीट का उत्पादन किससे होता है? यानी रेशम कीट का उत्पादन किससे होता है? आपका ऑप्शन ए है रेशम कीट के अंडे से, बी है रेशम कीट के प्यूपा से, सी है रेशम कीट के लार्वा से, डी है स्वयं कीट से। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी रेशम कीट के प्यूपा से। रेशम का उत्पादन किससे होता है? तो रेशम का उत्पादन रेशम कीट के प्यूपा से होता है। तो आज के सेशन का तेरहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। घरेलू मक्खी का लार्वा कहलाता है, यानी घरेलू मक्खी का लार्वा कहलाता है। आपका ऑप्शन ए है प्यूपा, बी है इमेंगो, सी है मेंगोट, डी है भेक शिशु। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी मेंगोट। घरेलू मक्खी का लार्वा कहलाता है तो मेंगोट कहलाता है। तो आज के सेशन का चौदहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर।
तितली की आंखें रात में क्यों चमकती है? यानी तितली की आंखें रात में क्यों चमकती है? आपका ऑप्शन ए है विशेष लेंस के कारण, बी है जीन प्रभाव के कारण, सी है टेपिटम लूसिडम के कारण, डी है कोई स्पष्ट कारण ज्ञात नहीं। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी टेपिटम लूसिडम के कारण। तितली की आंखें रात में क्यों चमकती है? तो टेपिटम लूसिडम के कारण चमकती है। दोस्तों, जितने भी साथी नए जुड़े हैं shiv prakash classes को सब्सक्राइब कर लें। तो आज के सेशन का पंद्रहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। निद्रा रोग फैलाती है, यानी निद्रा रोग फैलाती है। आपका ऑप्शन ए है सीसी मक्खी, बी है सैंड फ्लाई, सी है खटमल, डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी सीसी मक्खी। निद्रा रोग फैलाती है तो सीसी मक्खी फैलाती है। तो आज के सेशन का सोलहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। मनुष्य में कालाजार रोग फैलाने वाला मच्छर है, यानी मनुष्य में कालाजार रोग फैलाने वाला मच्छर है। आपका ऑप्शन ए है सैंड फ्लाई, बी है पिस्सू, सी है खटमल, डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी सैंड फ्लाई। मनुष्य में कालाजार रोग फैलाने वाला मच्छर है तो सैंड फ्लाई है। तो आज के सेशन का सत्रहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। मलेरिया रोग का वाहक कौन सा है? मलेरिया रोग का वाहक कौन सा है? आपका ऑप्शन ए है नर क्यूलेक्स, बी है मादा क्यूलेक्स, सी है नर एनाफिलीज, डी है मादा एनाफिलीज। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी मादा एनाफिलीज। मलेरिया रोग का कौन सा वाहक है? तो मादा एनाफिलीज है। तो आज के सेशन का अठारहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। ऑक्टोपस है एक, यानी ऑक्टोपस है एक क्या है? आपका ऑप्शन ए है संधिपाद, बी है मृदुकवची, सी है हीमोकार्डा, डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी मृदुकवची। ऑक्टोपस एक है क्या है? मृदुकवची है। तो आज के सेशन का उन्नीसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। डेविल फिश के नाम से जाना जाता है, यानी डेविल फिश के नाम से जाना जाता है। तो आपका ऑप्शन ए है पाइला, बी है सीपिया, सी है टेरिडो, डी है ऑक्टोपस। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ऑक्टोपस। डेविल फिश के नाम से जाना जाता है तो ऑक्टोपस जाना जाता है। दोस्तों, जितने भी साथी नए जुड़े हैं shiv prakash classes को सब्सक्राइब कर लें। तो आज के सेशन का बीसवां और लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। ऑक्टोपस में भुजाओं की संख्या कितनी होती है? यानी ऑक्टोपस में भुजाओं की संख्या कितनी होती है? आपका ऑप्शन ए है चार, बी है पाँच, सी है छः, डी है आठ। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी आठ।
ऑक्टोपस में भुजाओं की संख्या कितनी होती है? तो ऑक्टोपस में भुजाओं की संख्या आठ होती है। तो दोस्तों, मैंने आपके साथ बीस साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ डिस्कस कर लिए हैं। ऐसे ही क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलते हैं। दोस्तों, यदि कोई भी स्टूडेंट shiv prakash classes को सब्सक्राइब न किए हों तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Thank you, love you all friends, bye bye, take care, have a nice day.